Hello everyone, very very good morning. कैसे हो आप सब? हम सब तो बिल्कुल ठीक हैं और उम्मीद करती हूँ कि आप सब भी बिल्कुल अच्छे होंगे और बहुत खुश होंगे। आप सभी का आपके अपने चैनल S.K Vlogs में बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले आप सभी को मेरी प्यार भरी राधे राधे। आप सभी के लिए अपने श्यामा श्याम के श्री चरणों में प्रार्थना करती हूँ कि प्रभु आप सभी को अच्छा स्वास्थ्य दे, आप सभी की सारी मनोकामनाएं पूरी करे और आप सभी के घरों में ढेर सारी खुशियाँ आएँ। और ये अभी सुबह लगभग साढ़े आठ बजे का टाइम है और मैं अपने खेत में गेहूं की कटाई कर रही हूँ। आज मैं सुबह जल्दी उठी थी, तो जल्दी उठ के मैंने अपना घर का सारा काम किया, खाना बनाना। श्यामा शाम को भी आज मैंने थोड़ा जल्दी सुलाया था क्योंकि शाम को मैंने प्रार्थना की थी सुलाने से पहले कि लाला सुबह मैं तुमको थोड़ा सा जल्दी जगाऊंगी, तो जल्दी उठ जाना। तो क्योंकि मुझे खेत में आना था तो वही ठाकुर सेवा है वो भी मुझे करके आना था, तो मैं घर के सब काम कंप्लीट करके और फिर खेत में आई। हमें ये गेहूं की कटाई करनी है। अब ये काम बच्चों को भी नहीं करना आता है क्योंकि बच्चे भी ये लगा लो कि जन्म लेके शहर में रहे हैं, उनको ये काम करना आता नहीं। और विशाल के पापा जी का ऑपरेशन हुआ है तो उनका अभी परहेज है, उनको झुकना नहीं है, वज़न नहीं उठाना है। तो कोई भी मतलब जो ताकत का काम है जिसमें वज़न उठाना हो या शरीर पे जोर आए, ऐसा कोई काम नहीं करना है, उनको दिक्कत हो जाएगी। तो फिर मैंने सोचा कि चलो मैं कर देती हूँ ये। वैसे पूरे जो हमारे ये गेहूँ है ये तो हमें इस तरह से नहीं काटनी है, मशीन से कटवाएंगे। लेकिन मशीन से कटवाने के बाद भी हमें ये दो दो लाइनें गेहूं की जो है काटनी पड़ेंगी हाथ से। तो काट काट के मैं इनको गेहूं के ऊपर ही फेंक रही हूँ। मशीन जब काटेगी तो इनको साथ में वो ले लेगी, क्योंकि इसका कारण ये जो जाल आप देख रहे हो ना, ये हमने अपने खेत के चारों तरफ लगवाया है, मोटी जाली है लोहे की ये। और अभी जैसे इस पर हम पेड़ लगवाएंगे, सफ़ेदे के कुछ फल के पेड़ लगवाएंगे, तो यहाँ पे जो रोज होते हैं ना, जिसको नील गाय बोलते हैं, वो काफ़ी नुकसान करते हैं। पेड़ की जो ऊपर से उनका बक्कल बोलते हैं उसको वो खा जाते हैं। फिर जो हमारे पेड़ होते हैं वो सही से नहीं हो पाते, उनकी वजह से हमने ये खेत के चारों तरफ अपनी मोटी जाल लगवाई हुई है। अब इस जाल के कारण हमें ये दो दो लाइनें गेहूं की जो है काटनी पड़ेंगी इस तरह से, और काट के इसको मैं गेहूं के ऊपर फेंक रही हूँ। अगर इसको काटेंगे नहीं तो जो मशीन है ना वो साइड की फिर दो दो लाइन छोड़ देगी, उसको वो मशीन लेगी नहीं क्योंकि जाल अड़ेगा। जो साइड में उसका होता है ना वो ब्लेड होता है जो गेहूं की कटाई वाली मशीन का, वो इसके पास आएगा नहीं, ये जाल में फंस जाएगा। तो दोनों का नुकसान होगा, उनकी मशीन का ब्लेड टूट जाएगा और हमारा ये जाल टूट जाएगा। तो इस वजह से मशीन वाला फिर वो साइड के छोड़ देगा, तो भाई खेत में बनी बनाई फसल का नुकसान हो तो इससे अच्छा ही है कि थोड़ी सी मेहनत कर ले। और वैसे भी वही जमींदार की बेटी हूँ, ये सब काम मुझे करने आते हैं।
अब भले ही 2006 में हम शहर में चले गए थे, उसके बाद ये सब काम हमने छोड़ दिए थे करने, लेकिन अब सोनीपत आए हैं और यहाँ हमने अपनी ज़मीन है ये इसमें पहले सफ़ेदे के पेड़ लगवा रखे थे, फिर वो कटवा दिए। फिर अब दोबारा से अब इसमें हमें पेड़ लगाने हैं, लेकिन अभी पेड़ लगेंगे एक डेढ़ महीने बाद। फिर बीच में हमारी ज़मीन खाली पड़ी थी तो हमने सोचा कि एक फ़सल गेहूं की हो जाएगी तो क्यों ना हम अपनी फ़सल इसमें उगा लेते हैं। तो अभी ये इसके चारों तरफ हमें इसी तरह से जो है दो दो तीन तीन लाइनें हैं गेहूं की, उसको गांव में खूड बोलते हैं। जो गांव के लोग हैं वो तो समझ जाएंगे, जो शहरों में रहते हैं उनको शायद ना समझ में आए, तो गांव में उसको खूड बोलते हैं। दो से तीन खूड मुझे लेके चलने हैं और इस तरह से उनकी कटाई करके और इसको गेहूं के ऊपर फेंकते जाना है। तो वही आज ये थोड़ा सा मेहनत का काम है, एक दिन में सारा नहीं करूँगी क्योंकि कोई जल्दबाजी तो है नहीं, अभी दो तीन दिन में गेहूँ कटवाएंगे, बस साइड के चारों तरफ के मुझे काट के इनके ऊपर फेंकने हैं। तो लगभग मैं दस बजे तक यहाँ पर काम करूँगी, जितना बनेगा उतना कर दूँगी और उसके बाद फिर हम अपना घर चले जाएंगे, बाकी का फिर कल निपटा दूँगी। तो सोचा कि चलो आप सबके साथ ये छोटी सी वीडियो शेयर कर लेती हूँ। आप सबको आज की वीडियो कैसी लगी आप सब मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताइए। आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए आप सभी को मेरा प्यार भरा नमस्कार, प्यार भरी राधे राधे। आप सब खुश रहिए, अपना अपना ध्यान रखिए और किस किस ने इस तरह से खेतों में कटाई की है, काम किया है, आप मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताइए। भाई एक टाइम था जब गांव में थे तो पूरा ये खेत था, ये हम इस तरह से मैं और विशाल के पापा जी अकेले ही काट लेते थे, लेकिन अब इतना नहीं हो पाता है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सबको मेरी प्यार भरी राधे राधे। आप सब खुश रहिए, अपना अपना ध्यान रखिए। Bye bye.